नमस्कार, छत्तीसगढ़ AajKaMudda में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज का हमारा मुद्दा है कांग्रेस का सत्याग्रह, बदलेंगे सियासी ग्रह। छत्तीसगढ़ में गौ माता एक बार फिर सियासत के केंद्र में है। कांग्रेस ने प्रदेश भर में गौ सत्याग्रह किया, जिसके जरिए सरकार को घेरने की कोशिश की। कोशिश तो अपने सियासी प्लैनेट्स को भी बेहतर करने की है, यानी अपनी कुंडली को भी बेहतर करने की है, लेकिन ये कितनी कामयाब और कारगर होगी ये तो वक्त बताएगा। आ, तो सबसे पहले ये रिपोर्ट देख लेते हैं और उसके बाद फिर बढ़ते हैं डिबेट की तरफ।
ये तस्वीरें छत्तीसगढ़ के अलग-अलग जिलों से सामने आई हैं। मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस ने प्रदेश भर में गौ सत्याग्रह किया। कांग्रेसी आवारा मवेशियों को घेरकर SDM और कलेक्टर दफ्तर ले गए, तो राजधानी रायपुर में कार्यकर्ता गौवंश का मुखौटा लगाकर विरोध जताते नजर आए। कांग्रेस का गौ सत्याग्रह, आवारा मवेशी को लेकर पूरे प्रदेश में प्रदर्शन। सभी जिलों और ब्लॉक में कांग्रेस का प्रदर्शन। SDM और कलेक्ट्रेट में छोड़े आवारा मवेशी। गौठान योजना बंद करने का भी किया विरोध। आवारा मवेशियों से हो रहे सड़क हादसे, कांग्रेस ने विरोध जताते हुए लगाए गंभीर आरोप। सरकार आवारा मवेशियों को रोकने में नाकाम। साथ ही कांग्रेस ने गोहत्या को लेकर एक कहावत के जरिए सरकार पर हमला बोला। कांग्रेस नेताओं ने कहा कि सैया भय अंधार, श्रृंगार काहे का।
गौवंश हत्या को रोकने में पूरी तरह से नाकाम साबित हुई है। ये सरकार लगातार गौवंश की हत्याएँ हो रही है। इस सरकार में मवेशी सड़कों पर है, लगातार एक्सीडेंटल की घटनाएँ घट रही है और कई कई मौतें हुई, कई जानें चली गई।
एक कहावत है कि सैया भय आंधर तो सिंगार काहे का। प्रदेश की जनता का भी वही हाल है। जिस सड़क से निकल जाओ आपको मवेशियों का, गरुआ लोगों का भीड़ जो है आपको सड़क में अनशन करते हुए दिख जाएँगे कि हमारा मांग पूरा करो।
गौमाता को लेकर कांग्रेस ने प्रदर्शन किया तो बीजेपी ने उसको आड़े हाथों लिया। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने भूपेश कार्यकाल की योजनाओं का हाल भी पूछा।
अब पिछले पाँच साल जब उनको सरकार चलाने का अवसर मिला और नरवा गरवा घुरवा बारी उनका बड़ा फ्लैगशिप स्कीम था, लेकिन उसका क्या हाल हुआ, कितनी मतलब मवेशी मरे, कितनी गाय मरी, ये सबको पूरा छत्तीसगढ़ जानता है। ये सब उनका एक नौटंकी ही होगा।
छत्तीसगढ़ में इस मुहावरे का कभी उपयोग नहीं होता रहा है। मैं इस मुहावरे को बड़े ही निम्न स्तर का मुहावरा कहता हूं और चूंकि वो लंबे समय तक विधायक रहे हैं, प्रदेश में मंत्री रहे हैं और उनको इस बात की शोभा नहीं देती है कि किसी नारी के बारे में, उसके श्रृंगार और उसके पति के बारे में इस प्रकार की बात कहें।
सनातन धर्म में गौ माता का दर्जा सबसे ऊपर है, लिहाजा राजनीतिक पार्टियां सियासी लाभ लेने के लिए गौ माता के नाम का समय-समय पर भरपूर उपयोग करती रही हैं। छत्तीसगढ़ में निकाय चुनाव नजदीक है, इससे पहले कांग्रेस ने किसानों को साधने गौ सत्याग्रह किया। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या गौ सत्याग्रह से कांग्रेस के सियासी ग्रह बदलेंगे?
चलिए डिबेट की तरफ चलें, उससे पहले बंसल न्यूज के सुलगते सवाल। क्या गौ सत्याग्रह से कांग्रेस के सियासी ग्रह यानी उसकी कुंडली बदलेगी? क्या सत्याग्रह निकाय चुनाव से पहले किसानों को साधने का माध्यम है? क्या कांग्रेस का प्रदर्शन गौठान योजना बंद करने का विरोध है? ये तीन सवाल हैं। और महत्वपूर्ण बात यह भी है कि कांग्रेस सड़कों पर लगातार दिखने की कोशिश कर रही है और पूरे छत्तीसगढ़ में, और मीडिया में भी उसको स्थान मिल रहा है। और ये चीज़ क्या उसके ग्रह बदलेगी, ये एक बड़ा सवाल है। सवाल कई हैं, चलते हैं सीधे डिबेट की तरफ। हमारे साथ हैं बाबूलाल शर्मा जी, वरिष्ठ पत्रकार हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, बहुत स्वागत करता हूं। धनंजय सिंह ठाकुर हैं, प्रवक्ता हैं कांग्रेस के, उनका मैं बहुत स्वागत करता हूं। और मुकेश शर्मा जी हैं, प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के, उनका भी बहुत मैं स्वागत करता हूं। बाबूलाल जी, पहला सवाल आपसे ही है। एक फिल्म आई थी मुन्ना भाई एमबीबीएस, और उसमें आज की राजनीतिक व्यवस्था को लेकर भी एक बड़ा अच्छा डायलॉग था। हालांकि उसको किसी और संदर्भ में ना देखें हम। आ, उसका एक किरदार कहता है कि बापू ने कहा है कि कोई एक गाल पर तमाचा मारे तो दूसरा गाल आगे कर दो, अगर दूसरे गाल पर भी तमाचा मारे तो उसके बाद बापू ने कोई डायरेक्टिव नहीं दिया है, यानी उसके बाद यू आर फ्री, आप जो करना चाहें कर सकते हैं। अब गौ सड़कों पर आवारा मवेशियों को लेकर प्रदर्शन कर रही है कांग्रेस, लेकिन वही SDM और कलेक्टर के यहाँ मवेशी बांध रही है। ये बताता है कि दूसरे गाल के बाद का डायरेक्टिव क्लियर नहीं है। आप जो सड़कों पर मवेशी हैं, आप सांकेतिक विरोध कर सकते हैं, मुखौटा लगाकर गाय बनकर वहां प्रवेश कर सकते हैं, वहां आप अराजकता फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये आजकल के आंदोलनों का कांग्रेस का ही दोष नहीं है। आप कैसे देखते हैं? जी।
आपने आखिरी बात बिल्कुल सही कि सभी दलों का यही तरीका हो गया है आजकल कि अपने को अच्छा बताने, अपने को प्रमुख बताने, अपने को शक्तिशाली बताने का माध्यम बनाते हैं, उसके तरीके कुछ भी निकालते हैं।
हम्म।
मुखौटा लगा लें, स्वयं जो है पशु पशुओं को ले जा करके वहां बांध दें, कोशिश करें। और जिस तरीके से ये आंदोलन हुआ है, मैं उसमें एक बात कहना चाहता हूँ।
हम्म।
कि ये ऐसी स्थिति आई क्यों इस सरकार में।
हम्म।
इस सरकार के पहली वाली सरकार में ये आधा था, फिफ्टी फिफ्टी, माने इतनी गौएं जो है सड़कों पे आना बंद हो गई थी, क्योंकि एक अच्छी योजना उन्होंने दी थी गौठान, गोबर खरीदी का एक प्रयोजन बनाया था, जिसकी वजह से लोग जो है अपने गायों को खोलते नहीं थे, गोधन को खोलते नहीं थे, ताकि गोबर वो अपने घर में दे और उस गोबर को इकट्ठा करके बेचे।
हम्म। हम्म।
आपको आश्चर्य होगा द्विवेदी जी, लाखों रुपए के गोबर गौ ये अपने गौशालाओं ने बेचे हैं, लाखों रुपए के।
हम्म।
एक को तो मैं मुंगेली वाले को जानता हूँ बड़ी अच्छे तरीके से, वो पहले पत्रकार थे, भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए, उसके कार्यकर्ता हैं, उनके वो गौशाला चलाते हैं, उन्होंने 16 लाख रुपए का गोबर बेचा था।
हम्म हम्म। जी। ओहो जी।
तो वो भी एक बिजनेस हो गया था। मतलब आप सोचिए, और वो पैसा भी लेने के लिए, चेक लेने के लिए भूपेश बघेल से उन्होंने ग्रहण किया था चेक, ये मेरे सामने की बात है।
हम्म।
तो ये एक अच्छा योजना, अच्छी योजना मानी जाने लगी थी। तो गौठान जो है अच्छी योजना थी, उससे नियंत्रण हो रहा था और उसको एकदम से बंद नहीं करना था। करना क्या था? आप कहते हैं कि गोबर खरीदी में भ्रष्टाचार हुआ, गौठान में भ्रष्टाचार हुआ, चलिए मान लेते हैं भ्रष्टाचार हुआ, तो आप उस योजना को, अच्छी योजना है इसलिए जो है आप उस भ्रष्टाचार को समाप्त कर दीजिए, उस गड़बड़ियों को समाप्त कर दीजिए और योजना को बहुत अच्छे तरीके से चलाइए ना। अगर अच्छा उसमें रिजल्ट मिलना है तो कोई भी अच्छी योजना, आपकी भी अगर कोई अच्छी योजना आज होगी, आगे कोई दूसरी सरकार आएगी, उसको बंद नहीं करना चाहिए, उसको सुधार अगर करना है आपको, आपको लगता है कि इसमें गलतियां हैं, गड़बड़ियां हैं, उसको सुधार लीजिए, उसके बाद कर लीजिए जो करना है, अच्छा से अच्छा काम करवा दीजिए उसमें। देखिए, विपक्ष का काम विरोध करना है तो विरोध कर रही है, और उसने शक्ति शक्ति प्रदर्शन इसी बहाने उन्होंने दिखाया है आज कि हमारे पास शक्ति कम नहीं, हम भले विरोध में हैं, हम शक्तिशाली आज भी हैं।
जी। बिल्कुल। जी जी। जी जी। जी जी। शर्मा जी, मेरे एक पत्रकार मित्र ने कॉफ़ी हाउस की एक बैठक में बड़ी दिलचस्प बात कही। हम यही बात कर रहे थे कि ये योजनाओं के स्थिति बदलती है, एक सरकार लागू करती है। उन्होंने कहा जहां जल्दी जल्दी सरकारें बदलती हैं कांग्रेस बीजेपी की, वहां अगर बीजेपी की कांग्रेस की सरकार है तो उसे अपनी योजनाओं का नाम पंडित दीनदयाल उपाध्याय और मुखर्जी जी के नाम पर करना चाहिए, और जहां कांग्रेस की, जहां बीजेपी की सरकार है उसे राजीव जी, इंदिरा जी और जवाहरलाल नेहरू जी के नाम पर कर देना चाहिए, तो कम से कम ये नाम परिवर्तन का संकट नहीं होगा। बहरहाल ये तो मजाक की बात हुई। अब मैं सीधे आता हूँ ठाकुर साहब की तरफ, उनकी भाव भंगिमा थोड़ी गंभीर हो गई है।
जी ठाकुर साहब, क्या कहेंगे, आ, किस तरह से देख रहे हैं आप अपने आंदोलन को? सड़कों पर कांग्रेस नजर आ रही है, अच्छी बात है, जनता के मुद्दे भी उठा रही है, लेकिन ये आंदोलन अंजाम तक पहुंचे और कांग्रेस के ग्रह भी बदलें हर दृष्टि से, क्या कहेंगे?
देखिए द्विवेदी जी, ये जो आंदोलन जो हुआ था, ये आंदोलन इस प्रदेश की जनता की समस्या और इस प्रदेश के पशुधन की समस्या को लेकर आंदोलन हुआ था।
हम्म हम्म
और कांग्रेस पार्टी तो लगातार ये बात करे कि आप गोठानों को खोलिए, गोठान में आपको ताला नहीं लगाना चाहिए और गौ गौ माता और जो पशुधन जो गोठान में रहते हैं वहाँ सुरक्षित रहते हैं, क्योंकि वहाँ किसान भी पैरादान करते हैं। और प्रदेश में सात हज़ार गोठान तो स्वचालित हो गए थे, आत्मनिर्भर हो गए थे, उसमें सरकार का कोई योगदान नहीं था।
हम्म
फिर उस गोठानों में ताला लगाने की आवश्यकता क्यों ही? उसके जो परिणाम है सड़कों पर दिख रहे हैं। कभी पशुधन की मृत्यु हो जा रही है एक्सीडेंट से, कभी आमजन की मृत्यु हो जा रही है, कभी कोई गाड़ियाँ दुर्घटना के शिकार होकर उसके ड्राइवर्स भी मारे जा रहे हैं, कभी बहुत सारी क्षति उससे हो रही है। हम तो लगातार कर रहे हैं। माननीय पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी तो ये बात को विधानसभा में उठा के है, गौ अभयारण्य जब तो बनाएंगे तब बनाएंगे, आप पहले गोठानों को खोल दीजिए। जैसे बाबूलाल शर्मा जी ने कहा कि भ्रष्टाचार के जो भाजपा आरोप लगाती थी तो आप भ्रष्टाचार की जांच कर लीजिए, लेकिन गोठानों में ताला लगाने का मतलब क्या हुआ? कुछ कमियां उसको दूर कर लीजिए। जब ये चुनाव के पहले भारतीय जनता पार्टी जब गोठानों में गाय ढूंढने जाती थी और एक राजनीति करती थी, आज भारतीय जनता पार्टी नेताओं को सड़कों में घूमते गाय नहीं दिख रहा है, क्योंकि इनको सत्ता का जो नशा चढ़ गया है, सुरूर चढ़ गया है, सत्ता के जो आंख में पट्टी बन गई है। भाई हम तो गौ माता की बात कर रहे हैं। गोठान बने हुए हमारी सरकार में, इन्होंने राजनीति करने के लिए दुष्प्रचार किया, आरोप लगाए। आज ही प्रदेश में एक लाख हेक्टेयर जमीन लगभग गोठानों के माध्यम से आरक्षित है। नरवा गरवा भूरी बारी योजना है, उससे यहाँ के जो प्राकृतिक जो बदलाव आया है, पर्यावरण बढ़ा है, जंगल क्षेत्र बढ़े हैं, वाटर लेवल बढ़ा है। गांव में आप जाएंगे तो आपको जो जैविक खेती वहाँ पे दिखता है। तो सारी चीज़ें हैं। अब इनको तो सिर्फ योजना बंद करना था इसलिए कर दिए, उसका नुकसान क्या हो रहा है?
जी।
छत्तीसगढ़ के किसान परेशान है, छत्तीसगढ़ के नगरवासी परेशान है, गांव का परेशान है, पशुधन परेशान है।
चलिए मैं जवाब लेता हूं।
हम तो उनको कह रहे गोठान आप खोल दीजिए और निश्चित तौर पर गोठान इनको खोलना चाहिए। कांग्रेस पार्टी लगातार मांग करे इसकी।
जी देखिए मुकेश जी, कुछ बातें बड़ी मौजूद हैं कि कोई अच्छी योजना है, ऐसा कहा जाता है कि जब यूपीए की सरकार बनी तो अटल बिहारी वाजपेयी जी की तरफ से शुरू की गई ग्राम सड़क योजना प्रधानमंत्री, उसको उसका नाम बदलने की बात हुई तो तत्कालीन प्रधानमंत्री ने कहा मैं एक अच्छी योजना है, मैं उसका नाम प्रधानमंत्री से नहीं बदलूंगा, और एक अच्छी योजना है तो हम क्यों कैरी ना करें उसे, उसे आगे बढ़ाते हैं, इसी नाम से बढ़ाते हैं। ये बड़ा मन लोकतंत्र में बहुत जरूरी। गौठान एक अच्छी योजना अगर है, जैसे बाबूलाल शर्मा जी एक तटस्थ जर्नलिस्ट के तौर पर कह रहे हैं, ठाकुर साहब भी कह रहे हैं, तो गौठान को आगे बढ़ाइए। आप क्यों उसको इसलिए बंद कर रहे हैं कि वो पिछली सरकार यानी वो कांग्रेस की सरकार थी, घपले घोटाले, आप बंद करिए, जवाबदेही आपकी है। जी।
शरद जी, सबसे पहली बात तो ये है कि ये आंदोलन जिसका नाम इन्होंने गौ सत्याग्रह दिया, सत्याग्रह, उसके बाद वास्तविकता ये है कि लगातार जनता का विश्वास घट रहा है कांग्रेस पार्टी का, लगातार हार से परेशान कांग्रेस पार्टी, हताश, निराश, अंतरकला से गुजरती कांग्रेस पार्टी अपना उपस्थिति दर्ज कराने के लिए इस प्रकार की नौटंकी कर रही है। मेरा गांव भी यहाँ से 40 किलोमीटर दूर है, मैं भी अनेकों बार गया हूँ, बीच में अनेकों गोठान है, मैंने कभी गोठान के अंदर में कम से कम गाय नहीं देखा। मैं आपको बता दूं, ये योजना थी ही कागज में, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर इन्होंने बनाया, गोठान बनाया, लेकिन ये योजना टोटली फेल थी, कहीं कोई इसका लाभ नहीं मिल रहा था।
उस इंफ्रास्ट्रक्चर का क्या आप उपयोग करेंगे?
आप जहां गौठान है उसके बाहर मवेशी देख सकते, <coughs> सर शरद जी, वहां मवेशी देख सकते थे, लेकिन गौठान में मवेशी कभी नहीं रहे।
इंफ्रास्ट्रक्चर जी
एक चीज। दूसरी बात, ये ये कैसा गौ सत्याग्रह है जिसमें आप बरसते पानी में जबरदस्ती घसीट कर गाय को ले जा रहे हैं। ये ये बर्बरता क्या है? ये सत्याग्रह शब्द गांधी जी के साथ जुड़ता है। सत्याग्रह क्या होता है? क्या ये प्रदर्शन, इस प्रकार के बैरिकेड्स में चढ़ना, नारेबाजी करना, ये सत्याग्रह होता है? और जब ये हताश निराश कांग्रेस पार्टी, अब इनको गौ माता का शरण नजर आ रहा है कि कहीं वापस कांग्रेस पार्टी आ जाए, धरातल पे दिखने लगे, <coughs> तो नौटंकी नौटंकी होती है, वो वास्तविकता नहीं हो सकती।
जी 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 जी।
और रही बात, अब मैं बताऊं आपको कि किस प्रकार से जब 2023 में इनके आला कमान यहाँ पे आए थे सभा करने, और उनके सभा के बाद में बचे हुए भोजन को खा के बड़ी संख्या में गायों की मौत हुई थी, तब इन लोगों का कोई स्टेटमेंट नहीं आया था, कोई गंभीर नहीं था इनका।
बिल्कुल जी। चलिए मैं लौटता हूं, मैं लौटता हूं।
यहाँ रायपुर रायपुर के पास में एक गौठान है, वहां सैकड़ों की संख्या में गायें मरी।
आपने कुछ महत्वपूर्ण सवाल खड़े किए हैं सर, आपने कुछ महत्वपूर्ण सवाल किए हैं मुकेश जी। बिल्कुल मैं ठीक हूं और मैं टीम से रिक्वेस्ट करूंगा, एक गाय का विजुअल मैं ज़रूर दिखाना चाहूँगा, जो बात आपने कही है, और मुझे लग रहा है कि वो गाय जिस उदास मन से खड़ी है, वो अगर कोई कार्टूनिस्ट होता तो बहुत अच्छा कार्टून उस पर बनाता कि मैं तो वैसे ही गाय हूँ, गाय ही कही जाती हूँ, सीधेपन में मेरी कोई मिसाल नहीं है, मुझे सियासत में आप क्यों घसीट कर लेकर चले आ रहे हैं। बहुत उदास और अनमने मन से एक इकलौती गाय को लेकर खड़े हैं। एक भाई साहब उनके जो गले में वो रहता है बांधने का जो पगहा वगैरह कहा जाता है, उसको लेकर वो खड़े हैं। बाबूलाल जी, सवाल ये भी बड़ा है कि आप हमारी गौशालाओं की क्या स्थिति है ये किसी से छिपी नहीं है। वहाँ अक्सर ये बहुत दुखद है कि गायों की मृत्यु की या मवेशियों की मृत्यु की खबर आती है और निश्चित तौर पर कुछ काम समाज के हैं। हम ये समझते हैं कि जो लोग ग्रामीण गायों को छोड़ देते हैं मवेशियों को अनुत्पादक मानकर, उनसे राजनीतिक दल लड़ाई नहीं लड़ सकते हैं क्योंकि वोट का मुद्दा है। तो अब किया क्या जाए? आपका काम गवर्नेंस है। आप अगर कुत्तों की नसबंदी और मवेशियों को बांधने में जुट जाएंगे, ये खराब काम नहीं है, लेकिन आप एनजीओ की मदद लीजिए, निजी एजेंसियों की मदद लीजिए, एक मजबूत निगरानी का पैनल तैयार करिए। आखिर ये इतनी बड़ी समस्या तो नहीं है जिसका निदान नहीं ढूंढा जा सकता। जी।
आपने कहा स्ट्रक्चर जो तैयार हुआ है, जो प्रवक्ता बीजेपी के मुकेश शर्मा जी ने भी स्वीकार किया कि स्ट्रक्चर जरूर तैयार हुआ, बाकी कागजी रहा।
जी।
चलिए उनकी बात को मान लेते हैं, सौ प्रतिशत तो सही नहीं कह रहे हैं, कुछ जगहों के लिए वो सही कह रहे हैं, मतलब उनकी बात मान भी लेते हैं। स्ट्रक्चर तो है ना, स्ट्रक्चर है और गौठान की जो सोच है वो ठीक है ना, तो उसको जो है आप ठीक से करिए, उसको ईमानदारी से करिए, उसकी बेईमानी को खत्म करिए और उस स्ट्रक्चर का फायदा उठाइए जो स्ट्रक्चर बने हुए हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे कुछ जो उन्होंने कहा है बात सही, कुछ जगहों पे इम्प्लीमेंटेशन में बहुत कमजोरियां रही हैं, इसमें कोई तो राय नहीं है, लेकिन कुछ हमने भी देखा कुछ जगहों पे जाके, महासमुंद के पास में एक गौठान था जिसमें इतना बढ़िया काम हो रहा था, तो उस बढ़िया काम को आप इम्प्लीमेंट कर दीजिए ना हर जगह। जो महासमुंद का जो एक आदर्श स्थिति मैंने देखी थी, जहाँ पे गोबर की स्टिक बन रही है, जो शमशान में लड़क-, लकड़ी बनती है, गोबर की लकड़ियां बन रही थी, लंबी लंबी स्टिक्स बन रही थी जो शमशान में जलाने का काम आती है, कंडे बन रहे थे जो ऑनलाइन बिक रहे थे, छोटे छोटे कंडे, अगरबत्तियां बन रही थी, दिए बन रहे थे, बहुत सारी चीजें बन रही थी जिससे लोगों को लाभ हो रहा था। गोबर बेच के भी पैसा मिल रहा था और गोबर खरीद के भी इसमें खाद बना करके जो बेचा जा रहा था, और भी बहुत सारे। हाँ, गड़बड़ियां थी, ये मान लेते हैं हम कि कहीं ना कहीं गड़बड़ियां भी थी, इम्प्लीमेंटेशन में कमी भी थी। आप, आपकी सरकार है, आप उसको समझिए और समझ करके उस इंफ्रास्ट्रक्चर का उपयोग करते हुए सारा काम कीजिए।
जी, जी।
दूसरी एक, एक बात मैं जरूर कहना चाहूंगा कि ये जो गौ सड़कों पे बैठ रही है और एक्सीडेंट हो रहे हैं, ये दुर्भाग्यजनक स्थिति है। ऐसे गौ पालकों की भी पहचान होनी चाहिए जो अपने गौ को जो है दूध निकालने के बाद छोड़ देते हैं सड़कों पे, उनकी पहचान भी होना चाहिए और इन गौ, गौ के गले में पट्टा होना चाहिए जिसमें मालिक का नाम भी हो, और अगर गलतियां हो रही है तो उसको, उसको भी प्रताड़ित किया जाए।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी।
जी
सर, बेहतर यह भी है कि अगर उसकी स्थिति नहीं है, बदहाली है, तो आप गौ भत्ता दीजिए उसको, मवेशी भत्ता दीजिए कि कम से कम वो उनको सम्मानित तरीके से रख सके, उनके चारे की व्यवस्था कर सके। सियासत कब तक होगी? क्योंकि जहां मनुष्यों की हालत खराब है, अनाथ आलय में, इस तरह के वृद्धाश्रमों में, छात्रावासों में बच्चों की हालत खराब है, तो हम देखते हैं वहां पशुओं की रक्षा का सामाजिक दायित्व ये समाज क्या उठाने के लिए तैयार है? ये बड़े प्रश्न हैं जिनसे मुंह नहीं चुराना चाहिए हमें। भले ही इस पर सियासत हो रही है, लेकिन ये प्रश्न बड़े गंभीर हैं। ठाकुर साहब, एक थोड़ी मानवीय टिप्पणी भी अपेक्षित है। जी
देखिए, मैंने पहले कहा ना कि जब आप व्यवस्थाएं थी उस व्यवस्थाओं को खत्म करेंगे तो अव्यवस्था फैलेगा।
हम्म।
आप जिस पशुधन पशुपालकों की बात कर रहे हैं, हो सकता है उनकी भी मजबूरी हो, क्योंकि जब पशुपालक थे और उसके बाद जब पशुधन था तब देखेंगे गांव में बहुत सारी चारागाह की जमीन होती थी, पानी पिलाने के लिए बहुत सारी व्यवस्थाएं होती थी। मुझे ऐसा लगता है क्योंकि गांव से सीधा संपर्क है मेरा, तो चारागाह की जमीन आजकल तो बहुत सारे खत्म हो चुके हैं। और जिस प्रकार से खेती किसानी में आधुनिकता चीज़ें आई है तो स्वाभाविक बात है चारा उनके लिए पशुधन के लिए व्यवस्था नहीं हो पाता है। दूसरी चीज़, बहुत सारी अन्य और समस्याएं से भी लोग ग्रसित हैं। तो जब इन सब समस्याओं को कांग्रेस पार्टी की सरकार ने देखा तो उन्होंने एक, एक सामूहिक गोठान का निर्माण किया कि आप सुबह जब आप खेत जाते हैं उसके पहले आप पशुधन को वहां लाके छोड़ दीजिए और शाम को जब घर लौटते हैं तो पशुधन को आप ले जाइए। और पूरे दावा के साथ कह रहा हूँ, उस गोठान को लेकर हर गांव में अच्छा उत्साह था, लोग सहयोग कर रहे थे। इसी प्रदेश में किसान लगभग वहां पे पैरादान करने भी आते थे, जिससे पशुधन को चारा मिलता था। महिला स्वयं सहायता समूह, गांव की बहनें क्या।